कानपुर में एक बार फिर धर्मांतरण से जुड़ा मामला सामने आया है। ग्यारहवीं में पढ़ने वाले छात्र का ब्रेन वॉश कर धर्मांतरण का आरोप परिजनों ने लगाया है। छात्र को घर में छिपकर नमाज पढ़ते मां ने देखा था, जिसके बाद जमकर फटकार लगा दी। डांट के बाद छात्र घर से लापता हो गया। परिजनों को बेटे के बैग में मिली कॉपियों में उर्दू में इबादत लिखी मिली है। सभी कॉपी किताबों में सात सौ छियासी भी लिखा हुआ मिला, जिसके बाद छात्र के पिता ने साथ में पढ़ने वाले दोस्तों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया है। वहीं पुलिस ने लापता छात्र को जयपुर से पकड़ा है। बता दें कि हनुमंत विहार थाना क्षेत्र स्थित संजय गांधी नगर में रहने वाले व्यापारी का बेटा गुरुवार शाम से लापता है। व्यापारी राकेश कुमार गुप्ता का बेटा मदर टेरेसा स्कूल में ग्यारहवीं का छात्र है। राकेश ने बताया कि बीते कुछ महीनों से बेटे के व्यवहार में बदलाव दिख रहा था। वह स्कूल से आने के बाद कमरे से बाहर नहीं निकलता था। बीते गुरुवार की शाम को अचानक से उसकी मां कमरे में गई तो देखा कि बेटा नमाज पढ़ रहा है। यह देखकर वह हैरान रह गई। बेटे को जमकर फटकार लगाई। इसके बाद से वह घर से चला गया। जब घटना की जानकारी हिंदुवादी संगठनों को हुई तो जमकर हंगामा किया। इसके साथ आरोपी छात्रों के खिलाफ कार्रवाई की मांग करने लगे। राकेश गुप्ता ने उसके दोस्तों पर बेटे का ब्रेन वॉश करने का आरोप लगाया है। छात्र की मां का कहना है कि बेटा कई साल से उसी स्कूल में पढ़ रहा है, लेकिन बीते दो ढाई महीनों से उसके अंदर बदलाव आया है। दूसरे समुदाय के प्रति उसकी रुचि बढ़ी थी, जिसका असर साफ देखने को मिल रहा था। छात्र की मां का आरोप है कि बेटे की क्लास में पढ़ने वाले तीन छात्र दूसरे समुदाय के हैं, जिन्होंने उसका ब्रेन वॉश किया है। पिता राकेश कुमार गुप्ता की तहरीर के बाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। एसपी गोविंद नगर विकास कुमार पांडे ने बताया कि सूचना मिली है कि छात्र अजमेर शरीफ जा रहा था। इसके बाद पुलिस ने जयपुर जीआरपी की मदद से छात्र को जयपुर में पकड़ लिया। उन्होंने बताया कि जयपुर से लौटने के बाद ही जानकारी सामने आई है।
दिनांक तेईस नौ दो हजार बाईस को हनुमंत विहार थाने पे वादी राकेश कुमार गुप्ता द्वारा एक प्रार्थना पत्र दिया गया, जिसमें उनका 18 साल का बच्चा मदर टेरेसा में ग्यारहवीं का छात्र है। वो कुछ साथियों और उनके द्वारा उन, उनके इन्फ्लुएंस में किसी अन्य धर्म में उसकी रुचि हो गई। इस बात को लेकर जब उनके परिजन काफ़ी समझाए उसको तो वो क्षुब्ध होकर घर से जो है निकल गया बिना बताए। इस इसकी सूचना उन्होंने इस इस संबंध में थाना स्थानीय पर अपराध संख्या 113 2022 धारा तीन सौ चौसठ आईपीसी व धारा तीन बटा पाँच उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संप्रवर्तन प्रतिषेध अधिनियम में पंजीकृत किया गया। विवेचना के क्रम में एक टीम रवाना हुई और उसके लोकेशन के आधार पर जो है उसको स्थानीय जयपुर की जीआरपी और मथुरा पुलिस के सहयोग से उस स्टेशन पे उसको रोका गया और उसके बाद हमारी टीम यहाँ से रवाना है और उस बच्चे को सकुशल बरामद कर लिया गया है। जैसे ही वो वापस आएगा उससे विस्तृत पूछताछ कर जो भी इसके इस बच्चे को गुमराह करने में जो लोग भी जिनका हाथ होगा उनके खिलाफ विरुद्ध जो भी विधिक कार्रवाई वो की जाएगी।